नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS basic physics में। आज के इस वीडियो में हम कक्षा 11 का टॉपिक लेकर चल रहे हैं, प्रतिबल विकृति वक्र। देखिए दोस्तों, हमने हुक का नियम पढ़ा था। हुक ने यह कहा था कि प्रत्यास्था सीमा में किसी वस्तु पर आरोपित प्रतिबल का मान वस्तु में उत्पन्न विकृति के समानुपाती होता है। तो यदि प्रतिबल और विकृति के अंदर प्रत्यास्थ सीमा के अंतर्गत यदि वक्र खींचा जाए तो एक सीधी रेखा प्राप्त होगी, दोनों एक दूसरे के समानुपाती होते हैं, तत्पश्चात हमें एक सरल रेखा प्राप्त होती है। लेकिन जब आप प्रतिबल प्रत्यास्था सीमा से अधिक लगा देते हैं तो जो वक्र है वो समानुपातिक रूप से नहीं इंक्रीज होता है, अर्थात प्रतिबल और विकृति समानुपातिक रूप से चेंज नहीं होते हैं। तो जो वक्र है वो किस प्रकार का होगा, वक्र से संबंधित जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं वो आज की इस वीडियो में क्लियर करेंगे। देखिए दोस्तों, हम प्रतिबल तथा विकृति के मध्य वक्र खींचते हैं तो कैसा वक्र प्राप्त होता है। हम एक तरफ लेंगे प्रतिबल और दूसरी तरफ हम लेंगे विकृति। हम बड़ा सा जो वक्र है उसका निर्माण कर लेंगे ताकि हम बेटर तरीके से अच्छे से हम समझ सकें। प्रतिबल लिया हमने एक एक्सिस के ऊपर और इस एक्सिस के ऊपर हमने ली है विकृति। देखिए दोस्तों, जब प्रतिबल और विकृति के मध्य वक्र खींचा जाता है तो हमें इस टाइप का वक्र प्राप्त होता है। ये जो वक्र है यहां से आप देख रहे होंगे कि ये दोनों एक दूसरे के समानुपातिक रूप से होते हैं और इस बिंदु को मैं नाम देता हूं ओ। एक एक करके हम इनको स्पष्ट करेंगे। और इस बिंदु को मैं नाम दे देता हूं P। इसके पश्चात ये जो वक्र है वो थोड़ा सा इस तरीके से चलेगा। इस बिंदु को हम नाम दे देते हैं E और फिर उसके पश्चात ये इस तरीके से बढ़ता है, फिर ऐसे ही रह जाता है, ऐसे इस तरीके से प्राप्त होगा। इसको हम नाम दे देते हैं A। फिर वक्र का जो बनावट है वो इस तरीके से चलेगी B, और फिर अंत में हम बात करेंगे C तक। तो ये वक्र इस तरीके का प्राप्त होता है दोस्तों, O P E A B C। और इस वक्र के बारे में संपूर्ण जानकारी आज के इस वीडियो में मिलने वाली है। तो दोस्तों, जो प्रत्यास्था सीमा है, तो प्रत्यास्था सीमा में यहां पर देखेंगे प्रत्यास्थता सीमा। तो प्रत्यास्था सीमा का मतलब है कि जहां तक हुक का नियम लागू होता है या जो वस्तु है अपनी प्रारंभिक अवस्था में लौटने का प्रयास करती है, तो उस स्थिति को उस स्थिति को हम कहते हैं प्रत्यास्था सीमा। तो उस स्थिति को प्रत्यास्था सीमा कहा जाता है दोस्तों। देखिए दोस्तों, इस वीडियो को हम आगे बढ़ाते हैं कि ओ से लेकर पी तक, ओ से लेकर पी तक प्रतिबल और विकृति दोनों एक दूसरे के समानुपाती होती है। इस ग्राफ के बारे में संपूर्ण जानकारी हम दे रहे हैं। ओ से लेकर पी तक दोनों एक दूसरे के समानुपातिक होते हैं और जो वक्र है वो समानुपातिक रूप से बढ़ता है, सरल रेखा के रूप में प्राप्त होता है। तो ये जो बिंदु P है इसको हम कहते हैं आनुपातिक सीमा, जहां तक प्रतिबल और विकृति बिल्कुल एक दूसरे के समानुपाती होते हैं तो इस बिंदु को हम कहते हैं आनुपातिक सीमा। आनुपातिक सीमा इसको कहा जाता है बिंदु P को। बिंदु P से E तक वक्र है वो सरल रेखा के रूप में प्राप्त तो नहीं होता, बट सुन लीजिए कि वस्तु को यदि यहां से यदि इस पर से प्रतिबल हटा लें तो जो विकृति है वो जीरो हो जाती है, अर्थात जो वस्तु है अपनी मूल अवस्था में लौट आती है। ये जो बिंदु E है वो प्रत्यास्था सीमा कहलाता है। ये जो बिंदु E है वो प्रत्यास्था सीमा कहलाता है। तो जो बिंदु E है वहां तक प्रत्यास्था सीमा होती है दोस्तों, बिंदु E तक। हालांकि जो प्रतिबल और विकृति दोनों एक दूसरे के समानुपाती होते हैं वो समानुपातिक रूप से तो नहीं रहते, बट प्रत्यास्थता का जो गुण है वो यहां तक मौजूद रहता है। उसके पश्चात कि जैसे ही हम ई से थोड़ा सा प्रतिबल बढ़ाएं तो विकृति का मान तेजी से बढ़ता है। तो विकृति का मान जब तेजी से बढ़ता है ई से लेकर ए तक प्रतिबल थोड़ा सा बढ़ा दें तो विकृति का मान तेजी से बढ़ता है। तो इस ई से लेकर ए तक के क्षेत्र को हम कहते हैं, ई के बाद का जो क्षेत्र है उसको कहा जाता है Plastic kshetr. क्या कहा जाता है? Plastic kshetr. यदि मैं इस वक्र को ऊर्ध्वाधर रूप में इस तरीके से विभाजित कर दूं, ये मैं इस बिंदु को नाम दे देता हूं डी, तो ई से डी तक जो हमने डॉटेड लाइन दिखाई है इसके इस तरफ का जो क्षेत्र है इसको हम कहते हैं Prtyasth kshetr. इस क्षेत्र को कहा जाता है Prtyasth kshetr. और ई के बाद में जो भी क्षेत्र प्राप्त होगा उसको हम कहेंगे Plastic kshetr, Plastic kshetr कहा जाता है। तो प्लास्टिकता का गुण इसके पश्चात प्रारंभ हो जाता है, यहां इससे पहले प्रत्यास्थता का गुण रहता है। तो यहां पर प्रतिबल का थोड़ा सा मान बढ़ाने पर जो विकृति है वो तेजी से बढ़ती है। फिर उसके पश्चात देखिए कि हम प्रतिबल का मान और अधिक बढ़ाएं तो जो विकृति है वो इस तरीके से बढ़ेगी और हमें अधिकतम प्रतिबल प्राप्त होता है। ये जो बिंदु बी है वो अधिकतम प्रतिबल को बता रहा है। मैक्सिमम जो प्रतिबल है वो बिंदु बी पर प्राप्त होता है, अधिकतम प्रतिबल प्राप्त होता है। इस प्रतिबल के पश्चात आप यदि कम भी प्रतिबल लगाएंगे तो भी विकृति उत्पन्न हो जाएगी और हमें अंत में Vibhanjan bindu सी प्राप्त होता है। ये जो सी है इसको हम कहते हैं Vibhanjan bindu, फ्रैक्चर पॉइंट कहा जाता है। फ्रैक्चर पॉइंट का मतलब है कि जो वस्तु है वो टूट जाती है, अलग हो जाती है, तो उसको हम कहते हैं Vibhanjan bindu, फ्रैक्चर पॉइंट कहा जाता है। ये मैक्सिमम है stress होता है। बिंदु पी को हम आनुपातिक सीमा कहते हैं। ये जो बिंदु ई है इसको हम Parabhav bindu भी कहते हैं। ये जो बिंदु ई हमने दिखाया प्रत्यास्था सीमा, इसको कहा जाता है Parabhav bindu, कि उससे पहले तक वस्तु में प्रत्यास्थता के गुण रहते हैं, उसके पश्चात वस्तु में प्लास्टिकता के गुण आ जाते हैं। और ये जो अधिकतम प्रतिबल होता है इसको हम Bhanjan bindu भी कहा है, जो बिंदु बी है इसको Bhanjan bindu भी कहते हैं। Bhanjan bindu, वस्तु अपनी पूर्वावस्था में कभी भी लौटने का प्रयास नहीं करती, और Vibhanjan bindu पर तो वस्तु के टुकड़े हो जाते हैं, वस्तु टूट जाती है, अलग हो जाती है। तो वो बिंदु है सी, जिसको हम Vibhanjan bindu कहते हैं दोस्तों। तो यहां पर हमने देखा कि जैसे हम प्रतिबल का मान बढ़ाते हैं तो विकृति इस तरीके से चेंज होती है, और उसमें जो विभिन्न टर्म्स हैं वो कौन-कौन सी होती है वो यहां तक हमने बता दिया है। अब उसके पश्चात हम देखेंगे यहां पर कि यदि हम अलग-अलग पदार्थों के लिए वक्र खींचें तो किस टाइप के वक्र प्राप्त होते हैं। जैसे हम यहां पर भंगुर प्रकृति के जो पदार्थ होते हैं उनके लिए वक्र किस टाइप के होंगे, रबड़ के लिए किस टाइप के होंगे। इसके साथ में हम देखेंगे कि यदि बहुलकों का प्रतिबल और विकृति के मध्य वक्र खींचा जाए तो किस टाइप का ग्राफ प्राप्त होता है दोस्तों। दोस्तों अब यहां पर हम प्रतिबल विकृति वक्र अलग-अलग पदार्थों के लिए देखेंगे। देखिए सबसे पहले तो हम बात करते हैं भंगुर पदार्थ। जो भंगुर प्रकृति के पदार्थ होते हैं जिन्हें चोट मारने पर जिनके टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं, तो उन पदार्थों के लिए प्रतिबल विकृति जो वक्र है वो किस टाइप का प्राप्त होता है। तो यहां पर आप देखिए कि भंगुर जो पदार्थ होते हैं उनके लिए प्रतिबल विकृति वक्र, एक तरफ हम ले रहे हैं प्रतिबल, दूसरी तरफ लिया जा रहा है विकृति।
इनका जो वक्र है वो इस टाइप का वक्र प्राप्त होगा। ये इनमें जो प्रत्यास्थता का गुण होता है वो ज्यादा होता, अधिक होता है, बट इनके अंदर जो Plastic kshetr हैं वो बहुत ही कम होता है। इस टाइप का Plastic kshetr होता बहुत कम होता है। जैसे ही प्रत्यास्थता सीमा से बाहर निकलते हैं ये इनका Vibhanjan bindu थोड़ी देर में ही प्राप्त हो जाता, अर्थात इनके टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं। भंगुर पदार्थों का जो प्रतिबल विकृति वक्र है वो इस टाइप का प्राप्त होता है। यदि भंगुर पदार्थों के एग्जाम्पल की बात करें तो हम बात करेंगे कांच की। तो भंगुर पदार्थों के लिए Plastic kshetr बहुत कम होता है, Plastic kshetr है वो सीमित होता है, Plastic kshetr है वो सीमित होता है। Plastic kshetr कैसा होगा? सीमित, बहुत कम होता है। फिर हम दूसरे टाइप के पदार्थ यहां पर लेते हैं, तन्य पदार्थ। तन्य का मतलब है जिनको खींचकर तार बनाए जा सकते हैं, उनको हम तन्य पदार्थ कहेंगे। और तन्य पदार्थों के लिए जो Plastic kshetr है वो अधिक होता है। Plastic kshetr क्या होगा? Plastic kshetr की जो परास होती है वो ज्यादा होगी। वक्र है वो इस टाइप का प्राप्त होता है। तो यहां पर आप देखेंगे कि जो Plastic kshetr है वो अधिक होता है, प्लास्टिक जो परास है वो ज्यादा होती है। इनको खींचकर तार बनाया जा सकता है। एक तरफ हम ले रहे हैं प्रतिबल, दूसरी तरफ लिया जा रहा है विकृति। तो प्रतिबल और विकृति के मध्य जब ग्राफ खींचेंगे तो हमें इस टाइप का वक्र प्राप्त होगा। और इसमें Plastic kshetr की जो परास होती है, Plastic kshetr अधिक होता है, Plastic kshetr ज्यादा होगा, अधिक होगा तन्य पदार्थों के लिए। यहां पर तन्य पदार्थों की यदि हम एग्जाम्पल की बात करें तो जो जिन पदार्थों के तार बनाए जा सकते हैं, जैसे धात्विक धातुएं, सोना चांदी है, एल्यूमिनियम है, तो ये सब तन्य पदार्थ होते हैं। सोना है, चांदी है, एल्यूमिनियम है, ये सभी तन्य पदार्थ है और उनके लिए प्रतिबल विकृति वक्र इस टाइप का प्राप्त होता है। फिर अंत में हम बात करेंगे बहुलकों के लिए। तो देखिए बहुलक जो पदार्थ होते हैं उनका जो प्रतिबल विकृति वक्र है वो समानुपातिक रूप से प्राप्त नहीं होता। उनका जो वक्र है वो किस टाइप का प्राप्त होता है देख लीजिए। प्रतिबल और विकृति के मध्य किसी बहुलक के लिए यदि हम वक्र खींचें तो इस टाइप का वक्र प्राप्त होता है। इसमें प्रतिबल और विकृति दोनों एक दूसरे के समानुपाती नहीं होते। इसमें जो Prtyasth kshetr होता है वो काफी ज्यादा होता है, क्योंकि जैसे हम रबड़ को, छोटा सा रबड़ भी लें, बहुलक पदार्थों का जो एग्जाम्पल है वो रबड़, और यदि हम रबड़ को उसकी लंबाई की तुलना में कई गुना बढ़ा भी दें तो भी वह अपनी प्रारंभिक अवस्था में लौट आता है। और इनमें बहुलक पदार्थों का प्रतिबल और विकृति के मध्य जो वक्र है वो इस टाइप का प्राप्त होता है। तो दोस्तों ये थे प्रतिबल विकृति वक्र विभिन्न प्रकार के पदार्थों के लिए। हमने यहाँ पर देखा कि प्रतिबल और विकृति के मध्य जो ग्राफ है वो किस टाइप का प्राप्त होता है और इसमें प्रयुक्त जो विभिन्न प्रकार की टर्म्स हैं वो कौन-कौन सी होती है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।